हेलो गाइस तुम आप लोगे लिए गया एक और ब्रैंड न्यू वीडियो तो गाइस आज हम लोग जा रहे थे यह एनिवर्सरी का जो नया अपडेट आया है यहां काफी सारी लूट मिलती है तो मेरे टीममेट ने डिसाइड किया था कि यहीं जाके लूटेंगे बट उसने यह नहीं बोला था कि भाईया यहां बंदे भी काफी आते है तो यहां जल्दी से हम लोग लूट उट करते हैं क्योंकि यहां और भी स्कॉड्स आई होती है तो यहां तो फिलाल मुझे यार गन के नाम पे कार नाइंटेट एंड शॉट गंस वगरा मिलते है तो यहार मेरी नसीब बड़ी अच्छी रहती है मुझे यहां मिल जाती है बैया उजी तो जैसे उजी मिलती है तो मुझे एक बंदा भी मिल जाता है एक्चली मेरे बंदे पर फायर लेते रहता है और इधर उदर विचारा नहीं देख पाता है जिसके उज़े से उसको नॉक होना पड़ यार मुझे ऐसा लगता है कि उसके बंदे और भी यहीं कहीं चुपे होएंगे तो उनकी पोजिशन दो kangसे कम मुझे पता चल जाए कि बट यहार उनके बंदों की पोजिशन तो मुझे नहीं पता चली और यहां मैं आगे टीपी पी लेने लगता हूं इसलिए क्योंकि यहां काफी देर से ना एक बंदा है ना मुझे फोस्टेप दे रहा था और इस बंदे के लिए यार मुझे बहुत ही खराब लगा यार यह विचारा जम कर गया भी मतलब उपर चड़ी रहा था कि विचारे को मैंने हावे में मार के पूरा का पूरा नौकी क कर दिया खतम नहीं कर पाया और यहां एक बंदा जो टीपी ले रहा था काफी देर से मुझे फोस्टेप दे रहा था तो यहां मैं भी ठाल लेता हो कि भी आज देखते कौन कितनी देर तक के टीपी लेता है वह भी काफी देर तक के लिया था बट यार उस विचारे का बेर आया तो उसको रश नहीं करना चीए था उसको वेट करना चीए था या तो अपनी पोजिशन चेंज कर दीनी चाहिए थी बट उस नूबड़े की किसमत यहां बड़ी खराब थी तो मैं अपने उस एक बंदे को जिसको मैंने नौक किया था उसको ढूंडने के लिए न उतर उतर के जा रहा था अपनी मतलब बुलते ना जान की भीक महांग रहा था बट उस बंदे को हमने पहुचा दिया लॉबी में तो अब बचे थे यहां पर और भी काफी बंदे थे मतलब एक स्कॉट के दो बंदे और बचे हुए थे तो अब उनको अब हमको ढूंडना किया थे तो मुझे जिसको मैंने पहले नौक किया था शायदा आइणिक ही थाय नाम पड़ा नहीं था तो उसको से मारकर मैं यहां नौक कर देता हूं और मेरा बंदा फिनिश भी कर देता ऩो अब आध कर देता हुए तो अब बंदे का में सरवाना मेरी जो फाटी है यहां भी मुझे इसा लगा कि या रहे यह मार देगा क्योंकि मैं पूरा ओपन में था तो अब यह बंदा काफी ढहीट था मतलब बाहर निकल नहीं रहा तो तुम्हारे भाई ने यहां पुरा लेफ्ट से फ्लैंग मारता हूँ तो मुझे उसका सर दिख जाता है तो जल्दी से उस सामने याँ बंद सांप बने पढ़ा है तो यह मेरी पड़ी कर दिया मैं में और है तो पता चलता है कि यहां के बंदों को हमारे टामने कर दिया है साफ है है अब ये दो केडी का आप बोलों किया ही इस प्रेय काफी घटिया यहां किया था क्योंकि यार मेरे पास अटेच्मेंट नहीं थे मैं ने तो मैं काफी इसको नॉक कर सकता था बट वह दोनों नूबलों के किस्मत बड़ी अच्छी रहती है कि वह बद जा दिखते हैं पता नहीं कहां गाय बहुत करते रहता खंने करता हो इंचली एक तरीके ग्लिश है अब मेरा बंत मुझे सब्याल तो चोँदे कर दीच हो और उत्ने कर दिया मेरे एक नमबर को भी काफी घंदा भर घाता तब हम लोग किसे थे एंहें अब मुझे बंदों की पोजिशन पता नहीं थी तो मैं पोजिशन ढूंडने के लिए इधर उधर भटा करा था मतलब बुलते हैं ना एक बंदा काफी स्वैग में एक स्कॉड का अकेला बंदा यार हम पे रश करने आ जाता है पता नहीं यार कौन से नशे किया था यार अब मुझे भी नहीं पता तो यहां मैं उसको जैसी ड्रॉप सॉट मारता हूं तो थोड़ा पैनिक सा हो जाता है और वह गलती कर बैठता है वह कूट के लेफ साइड भागना लगता है जिसकी हुझे से आग अगर वहां बैटा होता ना तो मुझे इजीली मार सकता था बट वह थोड़ा जादा ही पैनिक हो गया था तो मैं उसके बाकी के बंदों को ढूंडने के लिए यहां आता हूं कि सू राइड गया कि यार अब हम जाएंगे रोजोग क्योंकि यार हमारे हमको चाहिए किल और किल की चकर में तो पता ही यह यार अच्छे-च्छे यूटूबर क्या-क्या करते तो यहां मैं पूरा रोजोग ढूंडने के बाद यार मुझे कोई दिखा नहीं यहां तो मैं यहा पता चलता है कि यह भी एक बाट था तो आप लोग यह मत बुलना कि यह खाली बाट्स मारता है क्योंकि यह देखो अच्छे-च्छे यूटूबर के भी वीडियो दो का आज कल बाट्स काफी आते तो इसमें अब हमारी गलती नहीं है वो पबजी वालों को जाके बोलो तो अब हम लोग बंदे ढूंडने के लिए आ जाते तो मुझे इतना गट फिलिंग था कि भाई यह स्कॉर्ड हाउस में बंदे जरूर होएंगे बट यार मुझे यह नहीं पता था कि यहां एक नहीं दो नहीं तीन-तीन स्कॉर्ड होएंगे तो यहां एक्छली यार काफी बो किस्मत अच्छी थी न हमारी किस्मत अच्छी थी न उसका कोई दो कोई बंदा भूट रहा था कि दो ले रहा है ना reflect विसमत से मतलब थोड़ा सा हाथ दिखता है बटर हाद के साथ साथ मुझे मॉली भी दिखहते हैhen उसने मेरे पर मॉली फेग दिया तो है यार जब यहारव साइड आता dan और यहार सामने स्कॉअड आूस वाले नहीं कफिटी्ड दू स्कॉर्ड है जो हम पर रश कर रही है तो मैं फटक से उसके एक बंदे को उपन में नौक कर देता हूं लेकिन जब तक यह यार उसके दो बंदे हम पे पहले ही मतलब पुश कर चुके होते चड़ चुके होते तो अब यहां यार उन लोग काफी कोशिश करते हो तो अच्छा उनकी नसीब अच्छी थी हमारी सोरी हमारी नसीब अच्छी थी कि उनके पास नेड्स या मॉली बगहरा नहीं थे जिसके वज़े से हम लोग अभी तक के बचे हुए थे तो यहां मेरे एक बंदे को नौक कर देता तो यहां तुमारे भाई की एना सनक जाती है अब बुलत यहां जल्दी से खतम कर देते हैं और खतम करने के बाद भाई तुमारे भाई को मिल जाती है AWM दा पापा गन तो अब यार सामने से शौर्ट्स आ रहे थे और भाई तुमारे पास AWM और कोई पीक लेवे तो जाहिर सी बाद उसका टकला तो फुटे गई अब तुमारे भाई को यहां किल की भूक इतनी आ गई थी कि यार एंगल बनाने के लिए चड़ गया छट के उपर बट तुमारे भाई को कोई एंगल नहीं मिल रहा था तो यहां मैंने डिसाइड किया कि पूरा लेफ्ट से हां भाई सई सुन रहे हो पूरा लेफ्ट से फ्लैंक मारके यार केल उठाने के लिए अकेला घुच जाएगा और सच में मुझे थोड़ा उमीद था कि यार मेरे टीममेट मुझे थोड़ा मतलब कवर देंगे आएंगे पिछे लेकिन कोई नुबड़ा आया नहीं तो यहां मैं इसको पिन करके बंदों को देखते रहता हूं जैसी एक को देखता हो तो मेरे बंदे ने उसको नॉक कर दिया तो अ यूद की मतलब position पता नहीं थे कि और बंदे उसके है तो है का बार आखिर दक यह मुझे उसके सारे बंदों की पोजिशन नहीं मालूम पड़ा पता नहीं क्या ही मतलब निशेथ यार छूप मुझे इन्हीं रहते तो मुझे उनकी position जाननी थी तो जल्दी से मार कर नॉक कर देता हो फिनिश तो नहीं करता हो क्योंकि यह जोन बापा बहुत छोटा हो गया और यह जोन काफी मतलब डेमिज देता है तो यहां मतलब बुलते ना अल्मोस्ट मैं जोन के बाहर मरने ही वाला था लेकिन यार यहां मेरी नसीब थोड़ी अच्छी थी वान एच्पी पर बज़ गया तो यहां जल्दी से हेल्ट वेल्थ मारते हैं फिर मैं अपने बंदों को बुलता हो चलो भाया तीन बंदों को डुनने निकल पड़ते हैं त यार क्या होता है अलग-अलग होते तो यार काफी प्रॉब्लम सी हो जाती है तो इस गीली सूट वाले को मैं काफी डेमेज देता हूं यार काफी कोशिश करता हूं नौक करने की बट हमारी नूबड़ी किसमत थी यार नहीं कर पाया तो अब यह मुझे उसका दूसरा अब मैं यहां से मतलब अंगल बनाने की कोशिश करता हूं तो मुझे एंगल मिल जाता है उनलोग मुझे सब एक जगा बैटे रहते तो मैं यह जल्दी से स्कोपिन करता हूं और यह गीली सूट वाले को पकड़ की विचारे को नौक कर देता हूं उतने में हमारा तीन प्रफुक है तो जल्दी से क्लोसीन करनास शुरू कर देताह और यहां में उनलोगों को बूलताओ है मैं कवर दे रहा हूँ तुम लोग हुच जा तुम लोग उनलोग घुच जा test और सब्सक्राइब करना और अप लोग वीडियो आठो करना ऌत tipping गेम प्ले कैसा लगा